Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गेहूं के आटे का एकदम नया और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी नाश्ता। इस नाश्ते को बनाना बेहद आसान है, बहुत ही कम समय में यह नाश्ता बनकर तैयार होता है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दे ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सके। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाएंगे। तो आटा लगाने के लिए हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे गेहूँ का आटा। तो गेहूँ का आटा हम सभी के घरों में होता है, तो यहाँ पर आप चाहें तो इसे मैदे से भी बना सकते हैं। तो दो कप हम इसमें गेहूँ का आटा डालेंगे और आटे को आपको अच्छे से छान लेना है, उसके बाद ही इस्तेमाल करना है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक डालने के बाद हम इसमें डालेंगे तीन छोटे चम्मच के करीब देसी घी। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास घी नहीं है या फिर आप घी नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसकी जगह पर ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए, तीन छोटे चम्मच के करीब देसी घी हमने इसमें डाल दिया है। तो पिघला हुआ देसी घी डाला है। इसके बाद अब इन सभी चीज़ों को हम आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दो कप गेहूं के आटे के लिए आपको तीन चम्मच के करीब देसी घी डालना है। अगर आप थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप इसकी क्वांटिटी को यानी कि घी की क्वांटिटी को थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं। तो देखिए, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और जब हम इसे हाथ से बांध रहे हैं तो कुछ इस तरह से हमारा आटा बंध रहा है और बिखर भी रहा है। तो अब इसमें हम धीरे धीरे करके पानी डालेंगे और इसका हम सेमी सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। ध्यान रखिएगा, डो को आपको बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं लगाना है और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं। तो जैसे हम नॉर्मल रोटी के लिए आटा लगाते हैं उससे ही थोड़ा सा टाइट आटा हमको इसका लगाना है। तो देखिए, आटा हमारा काफ़ी अच्छे से मुड़ चुका है यानी कि बन गया है। तो अब इसे हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से मसलेंगे ताकि हमारा जो आटा है वो अच्छे से स्मूथ हो जाए और हमारे आटे में बिल्कुल भी लम्स ना रहे। तो देखिए, इस तरह से एक से दो मिनट गूंदने के बाद अब इसे हम रेस्ट पे छोड़ देंगे। तो चलिए फ्रेंड, इसे अब हम कवर करके छोड़ देते हैं और अब अपनी हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो फ्रेंड, अब हम यहाँ पर लेंगे तीन से चार उबले हुए आलू और इन आलूओं को हम अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। तो आपके पास जिस तरह का भी कद्दूकस है उससे आप अपने आलू को अच्छे से ग्रेट कर लीजिएगा। तो ध्यान रखिएगा, आलू के अंदर बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। इस तरह से आपको इसे अच्छे से कद्दूकस कर लेना है। तो देखिए, इस तरह से हमने सारे आलूओं को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। तो जैसे ही आलू कद्दूकस हो जाएंगे हम इसमें डालेंगे थोड़े से स्पाइस। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी चिली फ्लेक्स। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो तकरीबन दो तीन हरी मिर्च आपको डालनी है। अगर आप बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाते हैं तो आप इसकी क्वांटिटी को बढ़ा भी सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे सागा प्याज यानी कि हरी वाली प्याज। इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा हमारे नाश्ते में। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई फ्रेश हरी धनिया। और इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। और इसमें हम और कई मसाले डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं थोड़ा इसे simple रख रही हूँ ताकि सारी चीज़ों का टेस्ट बहुत ही अच्छे से आए। तो अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों से। तो देखिए, आलूओं को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब इसे हम साइड में रख देंगे और अपने आटे को चेक कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आटा हमारा काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है और आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है। तो अब इसे हाथों से हम इस तरह से अच्छे से मसल लेंगे और मसलने के बाद अब इसे हम इस तरह से छोटी छोटी लोइयों में डिवाइड कर देंगे। तो बहुत ज़्यादा बड़ी लोई बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस मीडियम साइज़ की लोइयाँ आपको तैयार कर लेनी है और अपनी सारी लोइयों को अच्छे से स्मूथ कर लेना है। सारी लोइयों को अच्छे से तैयार कर लिया है तो इसे अब हम साइड में रख देंगे। और अब हमने जो अपनी स्टफिंग तैयार की थी उसकी भी हम छोटी छोटी बॉल बना लेंगे ताकि जब हम इसे बनाएं तो हाथों में ये बहुत ज़्यादा मैस ना हो। तो इस तरह से हम इसकी छोटी छोटी बॉल बनाकर रख देंगे ताकि इसे बनाने में बहुत आसानी हो और हमारा काम झटपट हो जाए। तो देखिए इस तरह से सारी बॉल्स को रेडी कर लेंगे। तो दोनों ही चीज़ें अच्छे से रेडी हो चुकी हैं। तो अब अपनी एक लोई को हम ले लेंगे और इसे हम फटाफट से बेलना स्टार्ट करेंगे। तो इसे बेलने के लिए आप थोड़ा से सूखे आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसे बिना आटे के भी बेल सकते हैं क्योंकि इसके अंदर हमने मोवन लगाया है। तो देखिए इस तरह से आपको हल्का सा आटा इस पर लगा देना है और इसे आपको फटाफट से बेल लेना है। तो देखिए बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं। तो देखिए इस तरह से आपको तकरीबन तीन से चार बेलन इस पर चलाने होंगे। तो इस तरह से आपको एक समान रोटी बेलनी है, कहीं से मोटी और कहीं से पतली नहीं होनी चाहिए, आपको ध्यान रखना है। इसके बाद हमने जो अपनी आलू को बॉल तैयार की है उसे हम एक ले लेंगे और इसके अंदर हम बीचों बीच में रखकर इसे अच्छे से कवर कर देंगे और जो भी हमारा एक्स्ट्रा आटा निकलेगा उसे हम निकाल देंगे। तो देखिए इस तरह से हमें ये पूड़ियाँ बनाकर रेडी कर लेनी है। आप चाहें तो इसे आलू की कचौड़ी बोल सकते हैं, लेकिन ये बहुत ही अलग तरीके की कचौड़ी है। इसे खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। इस कचौड़ी के अंदर हमने बहुत ही कम मसालों का यूज़ किया है, लगभग हमने इसमें कोई भी मसाले नहीं डाले हैं, बहुत ही फ्लेवरफुल होती है। तो इस तरह से हम अपनी सारी पूड़ियों को बेल कर रख लेते हैं। तो चलिए मैं आपको दूसरे मेथड से भी बता देती हूँ, अगर आप इसे बेलन से नहीं बेलना चाहते हैं या फिर आप डरते हैं कि ये कहीं फट ना जाए, तो इस तरह से सबसे पहले आप बेलन से अच्छे से इसे बेल लीजिएगा। तो इस रोटी को बेलते समय आपको ध्यान रखना है कि इसे आपको बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। इसके बाद आपको इसके अंदर स्टफिंग रखनी है और इस तरह से आपको अच्छे से इसे फोल्ड करके आटे को निकाल देना है और इसे अब हम हाथों से ही बढ़ाएंगे। यानी कि जो लोग डरते हैं कि आलू की कचौड़ी बेलने से फट जाती है, उनके लिए ये मेथड बहुत ही आसान है। इस तरह से आप इसे हाथों से ही बढ़ा सकते हैं। तो देखिए हमारी दूसरी पूड़ी भी रेडी हो चुकी है। तो जो भी तरीका आपको आसान लगता है आप उस तरीके से इसे बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, अब फटाफट से अपनी हम सारी पूड़ियों को तैयार कर लेते हैं। फ्रेंड, अपनी कचौड़ियों को फ्राई करने के लिए हम पहले तेल को गर्म कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं कचौड़ियों को डीप फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो इसे सेलो फ्राई भी कर सकते हैं। सेलो फ्राई करने से आपकी जो कचौड़ियाँ होगी वो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रहेंगी। तो देखिए तेल हमारा काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब अपनी एक कचौड़ी को हम इसमें डालेंगे। तो जितनी कढ़ाई में जगह हो उसके हिसाब से आपको कचौड़ियों को एक फ्राई करना है। बहुत सारी कचौड़ियों को एक साथ मत डालिएगा, वरना हमारी जो कचौड़ियाँ हैं वो अच्छे से कुक नहीं हो पाएंगी। और गैस की फ्लेम आपको मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम पर ही आपको इन कचौड़ियों को फ्राई करना है, क्योंकि जो कचौड़ियाँ होती हैं वो बहुत ज़्यादा हल्की होती हैं और इसे पकने में बहुत ही कम समय लगता है। तो तकरीबन पाँच मिनट के अंदर आपकी सारी कचौड़ियाँ बनकर रेडी हो जाएंगी। तो देखिए हमारी कचौड़ियाँ अच्छे से पक गई हैं। जब ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए दोनों तरफ से, तब आपको इन्हें निकाल लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमारी पहली कचौड़ी बनकर तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा खस्ता हमारी कचौड़ी लग रही है।
तो इसी तरह से मैं आपको दूसरी कचौड़ी भी फ्राई करके दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड, दूसरी कचौड़ी फ्राई करने से पहले आपका जो तेल होगा वो अगर बहुत ज़्यादा गर्म हो तो आप अपनी गैस की फ्लेम को बंद करके ही कचौड़ियों को डालें, वरना आपकी कचौड़ियाँ जल भी सकती हैं। तो ये एक बात का ध्यान रखना है आपको। तो देखिए हमारी दूसरी कचौड़ियाँ भी काफ़ी अच्छे से कुक हो रही हैं। तो जब आपको लगे कि आपकी तेल का टेम्परेचर सही हो गया है तब आपको अपनी गैस की फ्लेम को ऑन कर लेना है और इन कचौड़ियों को अच्छे से कुक कर लेना है। तो देखिए हमारी फटाफट से ये कचौड़ियाँ बनकर रेडी हो चुकी हैं। तो अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड, बनकर तैयार हो चुकी है हमारी ये आलू और प्याज की बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही simple सी कचौड़ी। आप इसे किसी भी सब्जी के साथ, चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं या फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी होती है। आप देख सकते हैं इसके अंदर कितनी अच्छे से फिलिंग को हमने फिल किया है और बहुत ही कम चीज़ों से हमारा ये नाश्ता बन जाता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट पे बताइएगा कि आपको हमारी आज की recipe कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में से शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care and thank you for watching.